जय हिन दोस्तों आप सभी का हमारे एक नए क्लास में स्वागत है तो दोस्तों आज के इस क्लास में हम लोग समझेंगे इतिहास के ओरजिन के बारे में मतलब मानव इतिहास कहां से सुरू हुआ और कैसे कैसे इसका विकास हुआ उसके क्रम को समझेंगे क्या जिस प्रकार से हम आज मोबाइल चलाते हैं, लेपटाप चलाते हैं, तमाम प्रकार के आधनिक उपकरणों को चलाते हैं, क्या उसी प्रकार से आज से 20 लाग पहले का जो इंसान था, जो मानो था, जो आधी मानो था, क्या वो भी चलाता था, या फिर उनका जीवन का रह क्रम बाय क्रम मानों का जीवन बदलता गया और उनके इतिहास का उनके भविस्त का जो है विकास होता गया देखिए इतिहास का साब्धिकर्थ होता है कि हम अपने अतीत में घटिद घटनाओं का जो अध्यन करते हैं उसी को इतिहास करते हैं और इसमें कोई rocket science नहीं है इतिह कहलाता है अब प्रसना आता है कि इतिहास की जन्मदाता कौन है इसकी पितामा कौन है तो देखिए इतिहास के जन्मदाता हेरोडोटस को माना जाता है दिखिए पूरा तत्व विभाग का मतलब यह होता है यह से हम बहुत साल पहले या कई सताब्दियों पहले जो कुछ तो उनको जानने का एक स्रोत है पुरा तत्व विभाग, कैसे जब हम पृतिभी में खुदाई करते हैं, तो खुदाई के दोरां हमें कई प्रकार के साक्ष मिलते हैं, कई सिक्के मिलते हैं, कई सिलालेख मिलते हैं, आस्तम्भलेख मिलते हैं, तो उसी प्रकार से हम लोग उस राबर्ट Nou प्रूष है जो है यह 20 विश्यों के पुरत्ततुन विभाग के जर्म कर gefद्फार्वां अगर हम बात करें भारती पुरत विभाग के पुरत्त विभाग के जर्म होगा रहां को जानने के मोख्याले होगा और एक Copenhegan मी जो Denmark की राजधानी है Denmark एक यूरोप महदिप का देर से उसी के राजधानी है Copenhegan जो की अंतर राश्ट्र मुख्याले है किसका मुख्याले है पूरा तत्त्तु विभाग का अगर हम यहें पर बात करते हैं कि भारतिय पुरत्त विभाग का जो मुख्याले है कहां पर है तो है भोपाल में देखिए MP की राजधानी है मद्द परदेश की राजधानी है भोपाल इसी को कहा जाता है मानौ संग्राले अगर हम बात करें कि इसको कंट्रोल करता है तो इसको कंट्रोल करता है संस्कृत मंताल मानुव सम्झाले को कंट्रोल करता है दोस्तों हमने बेसिक चीजे समझ ली कि इतिहास के जन्मदाता है वह राब आट पुरुस सहाब है अगर भारती पुराता दुभाग के जन्मदाता की हम बात करें तो अलेक जन्र कनिंगम है इन सारी चीजों को हमने चर्चा कर ली अब ह इतने डेवलप्ड नहीं थे इतना विज्ञान नहीं था इतना कुछ भी नहीं था उनका जीवन आसता जो था बहुत ही लो था धीरे-धीरे क्रम रूप से विकास होता आया और हम लोग आज के वर्तमान समय में पहुचे हैं तो हम लोग समझते हैं आज से 20 लाख साल पहले का मानों है उसके जीवन को यदी हम अध्यां करना चाहां तो एक सिस्टेमे क्ड़न से देखी दोस्तो हमारी इतिहास को अच्छे से समझने के लिए बिद्वानों ने इसे कई धागों में विभल्त राखा है उसको समझने का प्रियास करते हैं देखी दोस्तों हमारी इतिहास को अच्छे से step by step समझने के लिए बुरुस नमा के इतिहास का ने हमारी इतिहास को टोटली तीन भागों में विभलत करके समझाया है पहला भाग है प्राग एतिहासी काल, दूसरा है आद एतिहासी काल, तीसरा है एतिहासी काल, अब हम इन तीनों कालों के बारे में समझने का प्रयास करते हैं देखी जो प्राग एतिहासी काल है वो अलगभग 20 लाख साल पहली से शुरू हुआ और 7000 साल तक चला यह तीनों खंडों में सबसे लंबा समयकाल था मानव इतिहास का अब इन तीनों को हम लोग समझने का प्रियास करते हैं दोस्तों देखिए बुरुस के अनुसार जो एतिहास को तीन खंडों में बाटा गया है वो है प्राग एतिहासी काल आद एतिहासी काल और एतिहासी काल देखिए प्राग एतिहासी काल की जो खासिय थे इसमें तावा की खोजुई मतलब तावे का प्रयोग करना मनुस्यों न सेख लेया तो और आद इत्हासिक काल में मनुष्य कासा का प्रयोक करना सीख लिया उसके बाद जाके एतिहासिक काल में मनुस्यों ने क्या किया लोहे का